चलिए देखिए ये दूसरी केस स्टडी, अब ये CSR से जुड़ी है, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी या निगमित सामाजिक उत्तरदायित्व। अगेन देखें कि ये टॉपिक कहाँ कहाँ पढ़ना है, तो लोक प्रशासन, gs, gs में गवर्नेंस में भी, gs में इकोनॉमी थर्ड पेपर में भी, और gs में एथिक्स में भी निबंध का टॉपिक है। तो कई जगह इस टॉपिक को पढ़ते हैं हम, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी या निगमित सामाजिक उत्तरदायित्व। और क्या होता है ये टॉपिक कि जो बड़े-बड़े कॉरपोरेट्स हैं, ये जो भी कमाई करते हैं उसका एक सर्टेन परसेंटेज हिस्सा लोगों के पर्यावरण के कल्याण और विकास पर खर्च करें। बड़े-बड़े कॉरपोरेट सारी कमाई खुद अपने ऊपर नहीं उड़ा दें, उसका एक छोटा सा हिस्सा समाज और पर्यावरण के हित में खर्च करें। हमारे देश में जो नया कंपनी कानून बना है 2014 से लागू हुआ है, उसमें हमने कानूनन बाध्यता की है कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी की। देखिए 2 अगस्त के उसी दैनिक भास्कर अखबार में था एक विज्ञापन के रूप में, 3 अगस्त का है। तो देखिए आप, वेदांता समूह आप सब नाम सुनते हैं, वेदांता समूह जिसके मालिक अनिल अग्रवाल, तो वो कैसे सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के लिए क्या काम कर रहे हैं उससे जुड़ा एक ही आपके पास केस स्टडी है। देखिए नंद घर नाम का एक बड़ा अच्छा इनका कॉन्सेप्ट है राजस्थान में। देखिए लिखा है, जहां पानी रोटी तक का संघर्ष, वहां के बच्चों व महिलाओं की संवर रही जिंदगी, 1300 नंद घर पूरे राजस्थान में, जबकि 12 राज्यों में 3348 नंदघर खोले हैं इन्होंने। एक लाख बीस हजार बच्चे और नब्बे हजार महिलाएं केवल राजस्थान में जुड़ी हैं नंदघर से। 2025 तक राजस्थान में 25,000 नंदघर में 10 लाख बच्चों व 7.5 लाख महिलाओं को जोड़ने का लक्ष्य है। कितने बड़े लेवल पे क्रांति हो रही है ये नंदघर के माध्यम से। क्या होता है नंदघर में, तो थोड़ा सा देखिए। हाँ, कोई नहीं, ठीक। देखिए नंदघर में क्या, सामाजिक भलाई के कार्य में भारत का सितारा दुनिया में बुलंद अनिल अग्रवाल। थोड़ा सा पढ़ता हूं। अनिल अग्रवाल अपनी संपत्ति में से समाज को पुनः समर्पित करने के सिद्धांत के लिए प्रतिबद्ध हैं। उन्होंने अपनी संपत्ति का 75% सामाजिक भलाई के कार्यों में लगाने का संकल्प किया है। जो कानून बना है हमारे देश में, केवल 2% की बाध्यता है उसमें कि जो बड़े-बड़े कॉरपोरेट्स हैं, कुछ शर्तें हैं कि जिनको वो पालन करना है तो उन्हें अपनी कमाई का 2% हिस्सा CSR पे खर्च करना है। और यहाँ लिखा है कि अपनी संपत्ति का 75%, कमाई नहीं, संपत्ति का 75% सामाजिक भलाई के कार्यों में लगाने का संकल्प। देखिए आप, पिछले साल अग्रवाल ने द गिविंग प्लेस पर हस्ताक्षर किए और बिल गेट्स और वारेन बफे जैसे वैश्विक परोपकारी लोगों में शामिल हो गए। एडल गिव हुरून की भारत परोपकार सूची 2021 ने उन्हें सबसे प्रमुख दानदाताओं में स्थान दिया। मुंबई के समग्र विकास की दिशा में उनकी उत्कृष्ट सेवाओं के लिए प्रतिष्ठित मुंबई रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया। और फिर पूरा देखिए अब उनके बारे में दिया है। ये नंदघर के बारे में है पूरा कि क्या कॉन्सेप्ट है नंदघर का। बाड़मेर से 2016 से शुरुआत हुई, अब राजस्थान के 1300 नंदघर के बावन हजार बच्चे ई लर्निंग से हो रहे हैं दक्ष। तो बच्चों को पढ़ाना लिखाना और उसमें भी ई लर्निंग। फिर वो पूरी आप न्यूज़ देखेंगे। बाड़मेर जिला मुख्यालय से सुदूर बायतू क्षेत्र की धतरवालों, अब वो पूरी न्यूज है, वो मैं मुझे पढ़ने की जरूरत नहीं है। बस मेरा फिर एक बताने का उद्देश्य ये है कि आप CSR में चर्चा कर सकते हैं। खाना पीना वो सब देखिए लिखा हुआ है उसमें। नाश्ते में मुरमुरे, काले चढ़े, गुड़, दलिया, पोहे दिए, मुंह मोड़ लेता, मीठे के साथ तीखा खाने की आदत देख के, क्या तो वही है कि बच्चों को कैसे पढ़ाई की आदत डाली जाए, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को पढ़ने के लिए जोड़ा जाए। आंगनवाड़ी केंद्रों से जोड़ा जा रहा है तो महिलाओं के लिए भी।
तो पूरी केस स्टडी आपको यहाँ ये मिलेगी। तो विज्ञापन जैसा था न्यूज़पेपर में, और कई बार होता क्या है, मैं अक्सर ये बताता रहा हूँ। अभी थोड़ी देर पहले आए थे स्टूडेंट आनंद, बोले सर अब जब से ये कर रहे हैं तो न्यूज़पेपर पढ़ने का नज़रिया ही बदल गया है। वही न्यूज़पेपर आप पढ़ते हैं सोलह पेज चौदह पेज का, लेकिन हमारे काम का क्या है यही नहीं समझ पाते हैं कई बार। तो अब इस तरह से आप देखें कि कहने को विज्ञापन है, लेकिन वो हमारे सिलेबस का एक हिस्सा है। बस वो अप्रोच डेवलप हो जाएगी, इसमें से चार छः आठ लाइन निकाल के नोट्स में आंसर में शामिल कर लेंगे, हमारे दो पाँच परसेंट नंबर दस परसेंट नंबर बढ़ जाएंगे। बस वो हमें टॉपिक दिमाग में होना चाहिए पूरा सिलेबस कि हमारा सिलेबस क्या है, क्या कॉन्सेप्ट है उसका, और अब जो ये अखबार में हम पढ़ रहे हैं कि कौन सी चीज़ कहाँ से जुड़ी हुई है, कैसे हमें उनको आपस में जोड़ना है। अग्रवाल ने के परोपकारी कार्यों के लिए अनिल अग्रवाल फाउंडेशन अगले पाँच वर्षों में भारत के सामाजिक आर्थिक विकास के लिए पाँच हजार करोड़ रुपए खर्च करने का वादा किया है। तो पाँच साल में पाँच हजार करोड़ रुपए। महिलाओं और बच्चों के विकास के लिए ए ए एफ वही अनिल अग्रवाल फाउंडेशन की प्रमुख परियोजना नंद घर, महिलाओं बच्चों के विकास के लिए आंगनवाड़ी केंद्र में अपनी तरह की पहली सार्वजनिक निजी भागीदारी है। पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप का भी कॉन्सेप्ट है। इसका उद्देश्य सात करोड़ बच्चों और दो करोड़ महिलाओं को शिक्षा, पोषण, स्वास्थ्य देखभाल और कौशल में समग्र विकास के अवसर प्रदान करके उनके जीवन को बदलना है। देखिए पर्पस क्या है नंदघर का। तो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप भागीदारी से जुड़ी योजना है। इसका उद्देश्य सात करोड़ बच्चों और दो करोड़ महिलाओं के शिक्षा, स्वास्थ्य, पोषण को बेहतर करना। तो कॉर्पोरेट सोशल रिस्पांसिबिलिटी, public private partnership आप चर्चा कर सकते हैं इस केस स्टडी की, आपको दिया गया है मैगजीन में, ये तीन अगस्त का है।